Welcome to Kisan machine. स्वागत है आपका फिर से एक नए वीडियो में आपके अपने चैनल Kisan Machines में। तो दोस्तों, ये जो आप ब्रश कटर देख रहे हैं ये 4 Stroke Brush Cutter है, किसान क्राफ्ट कंपनी का 4 Stroke Brush Cutter है ये। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा इस मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम है, मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है। चलिए मैं आपको इस मशीन का मॉडल नंबर दिखा देता हूं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है K K B C four eight six three four. Four stroke brush cutter repairing करना चाहते हैं, आपका दुकान है या दुकान नहीं है, आप घर पे ही मशीनों को Repairing करना चाहते हैं। Four stroke brush cutter petrol engine thirty four C C one point two H P. दोस्तों आपके पास 4 Stroke Brush Cutter है या 2 स्ट्रोक, स्टार्ट नहीं हो रहा है तो डिटेल में आपको चेक करना पड़ेगा आपकी मशीन में क्या प्रॉब्लम है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि आपके मशीन का एक स्पेयर पार्ट्स खराब रहता है जिसकी वजह से आपका मशीन स्टार्ट नहीं होता है। कभी-कभी ऐसा होता है कि 2 या 4 या 4 से भी ज़्यादा स्पेयर पार्ट्स खराब होता है। तो कैसे पता चलेगा आपकी मशीन का क्या खराब है? खोलकर चेक कीजिएगा तब तो पता चलेगा आपकी मशीन का क्या खराब है। देखिए एयर फिल्टर कवर खोलकर हमने एयर फिल्टर को बाहर निकाला है। ये है air filter. Air filter clean है तो सही है, और अगर क्लीन नहीं है, डस्ट लगा हुआ है तो आप इसे पेट्रोल से वॉश कीजिए। ये देखिए ये है चौक लीवर। चौक लीवर इस मशीन का देख पा रहे हैं आप, चौक लीवर इस मशीन का वर्क नहीं कर रहा है। चौक लीवर और चौकर इस मशीन का वर्क नहीं कर रहा है। चौक लीवर और चौकर काम नहीं कर रहा है, यह दोनों डैमेज है। देखिए जब आपके मशीन का चौक सही से काम करता है तो ये जो चौकर है ये ऊपर में रहता है और चौक लीवर भी ऊपर में रहेगा। ये देखिए चौकर तो ऊपर है ही और आपका चौक लीवर है ये भी ऊपर के साइड रहेगा। चौक लीवर को इस तरह से हम नीचे कर देंगे। ये देखिए चौक लीवर अभी नीचे है और चौकर ऊपर है तो ये चौकर भी नीचे रहेगा। चौकर और चौक लीवर यह दोनों नीचे रहेगा तो आपका मशीन चौक में नहीं रहेगा। ये देखिए अभी मशीन आपका चौक में नहीं है। जब भी आप मशीन चलाएं चौक में ना चलाएं। मशीन को चलाते समय चौकर और चौक लीवर यह दोनों नीचे रहेगा। दोस्तों किसी भी मशीन को स्टार्ट करने से पहले हमें फ्यूल टैंक में फ्यूल चेक करना बहुत ज़रूरी है। ये देखिए पेट्रोल टैंक में पेट्रोल भरा हुआ है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। पेट्रोल टैंक में पेट्रोल होना चाहिए, आप चेक कर लीजिए। यह फ्यूल टैंक में फ्यूल भरा हुआ है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। पेट्रोल टैंक में पेट्रोल भरा हुआ है। पेट्रोल टैंक में पेट्रोल फ्रेश होना चाहिए, पेट्रोल में पानी नहीं होना चाहिए। फ्यूल टैंक को आप अच्छी तरह से चेक कर लीजिए। अगर पेट्रोल में पानी रहेगा तो आपके मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम आएगा। Brush Cutter start करने से पहले कार्बोरेटर में लगा हुआ प्राइम बल्ब को आप 4 से 5 बार प्रेस कर लीजिए। प्राइम बल्ब को प्रेस करते समय प्राइम बल्ब और फ्यूल पाइप यह दोनों को चेक कर लीजिए। प्राइम बल्ब और पेट्रोल पाइप यह दोनों को अच्छी तरह से चेक कर लीजिए। यह दोनों में से कोई भी डैमेज है, फटा हुआ है, कटा हुआ है तो आप इसे चेंज कीजिए, एक नया लगाइए। मशीन स्टार्ट है, स्विच को ऊपर करेंगे तो इंजन ऑफ हो जाएगा। स्विच को नीचे की तरफ करेंगे तो स्विच ऑन हो जाएगा। ये देखिए स्विच ऑन कर दिया है हमने, स्विच ऑन हो गया है। अब मैं मशीन को स्टार्ट करूंगा और चेक करूंगा क्या प्रॉब्लम है मशीन में। मशीन स्टार्ट करके थ्रोटल लीवर को इस तरह से हम प्रेस करेंगे तो इंजन रेस होगा।
इंजन का स्पीड बढ़ जाएगा, ब्लेड रफ्तार में घूमने लगेगा। अगर ये Brush Cutter स्टार्ट नहीं होगा तो मैं एक एक करके सभी स्पेयर पार्ट्स को बारीकी से चेक करूंगा। इस मशीन में कंप्रेसर बिल्कुल भी नहीं है। जब मैं रिकॉइल स्टार्टर को खींच रहा हूं तो रिकॉइल स्टार्टर खींचते समय ताकत नहीं लग रहा है। कंप्रेसर इस मशीन का खत्म हो चुका है। चौक लगाकर हमने मशीन को स्टार्ट करने का कोशिश किया, बट मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है। दोस्तों, इस मशीन में कंप्रेसर बिल्कुल भी नहीं है। जब भी मैं रिकॉइल स्टार्टर को खींच रहा हूं, रिकॉइल स्टार्टर खींचते समय ताकत नहीं लग रहा है। कंप्रेसर आपके मशीन का खत्म हो गया है, रिकॉइल स्टार्टर खींचने में ताकत नहीं लग रहा है। तो ऐसे में आप अपने मशीन का रिंग, पिस्टन और सिलेंडर चेक कर सकते हैं। मैं इस मशीन का इंजन खोलने वाला हूँ। इंजन खोलकर रिंग, पिस्टन, वाल्व और सिलेंडर यह सभी को मैं चेक करूंगा। ऐसे में कुछ भी डैमेज हो सकता है, जब तक मशीन खुलेगा नहीं पता नहीं चलेगा क्या ख़राब है, इसलिए मशीन को खोलकर चेक करना बहुत ही ज़रूरी है। देखिए, क्लच असेंबली में तीन एलेंकी बोल्ट लगा हुआ है, यह फोर एम एम का एलेंकी बोल्ट है। क्लच असेंबली का लेफ्ट एंड राइट बोल्ट को हमने ढीला कर दिया है और बीच वाला जो एलेंकी बोल्ट है उसे मैं खोलकर बाहर निकालूंगा। टॉप कवर को खोलकर बाहर निकालने के लिए हमें पांच एलेंकी बोल्ट खोलना पड़ता है। तीन एलेंकी बोल्ट हमने खोल दिया है। यहाँ पर भी एक एलेंकी बोल्ट होता है बट लगा हुआ नहीं है। टॉप कवर में कार्बोरेटर साइड से भी एक एलेंकी बोल्ट लगा हुआ रहता है बट वो लगा हुआ नहीं है, तो हमने टॉप कवर को बाहर निकाल दिया है, जैसा कि आप देख सकते हैं। टॉप कवर में बहुत ही ज़्यादा डस्ट और ऑयल लगा हुआ है। इस तरह से आपके मशीन का भी ऑयल बाहर आ रहा है। ये देखिए, बहुत ही ज़्यादा डस्ट लगा हुआ है और ऑयल भी देख सकते हैं, यह इंजन ऑयल जो है वो बाहर आ रहा है। तो ऐसे में आपको जितना भी इंजन में गास्केट लगा हुआ है, पैकिंग लगा हुआ है, ऑयल सील लगा हुआ है, यह सभी को चेक करना बहुत ही ज़रूरी है। ये देखिए दोस्तों, जिस इंसुलेटर में कार्बोरेटर टाइट रहता है वो इंसुलेटर टूटा हुआ है। ये देखिए, इंसुलेटर टूटा हुआ है, डैमेज है इस मशीन का। कार्बोरेटर और इंसुलेटर को बाहर निकालने के लिए हमें दो एलेंकी बोल्ट खोलना पड़ेगा। ये देखिए, कार्बोरेटर का एलेंकी बोल्ट है, ये फोर एम एम का एलेंकी बोल्ट है। ये फोर एम एम का एलेंकी लेकर इस बोल्ट को आप आराम से खोल दीजिए। यह देखिए, बोल्ट खुल चुका है। दोस्तों, आपके मशीन का इंजन में लगा हुआ गास्केट और ऑयल सील कटा हुआ रहेगा तो इस तरह से ऑयल बाहर आएगा। सभी गास्केट और ऑयल सील यह सभी को आप अच्छी तरह से चेक कीजिए। गास्केट या ऑयल सील आपके मशीन का कटा हुआ है, फटा हुआ है, डैमेज है तो आप उसे चेंज कीजिए। पाइप में यह क्लिप लगा हुआ होना चाहिए। कोई भी गास्केट या ऑयल सील कटा हुआ रहेगा तो आपके मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम होगा। ये देखिए, ये है कार्बोरेटर गास्केट। कार्बोरेटर गास्केट आप देख पा रहे हैं, यह डैमेज हो गया है।
कार्बोरेटर को आप इस तरह से चेक कर सकते हैं। कार्बोरेटर में जो प्राइम बल्ब लगा हुआ है इस तरह से प्रेस करके आप देखिए, प्राइम बल्ब टाइट हो रहा है तो सही है, अगर टाइट नहीं हो रहा है, प्राइम बल्ब ढीला लग रहा है प्रेस करने पर, प्राइम बल्ब को प्रेस करने पे लूज लग रहा है, तो ऐसे में आप पेट्रोल पाइप को चेक कर सकते हैं। पेट्रोल पाइप डैमेज हो सकता है या फ्यूल फिल्टर भी डैमेज हो सकता है। कार्बोरेटर डैमेज होने पर भी प्राइम बल्ब में पेट्रोल नहीं आता है। एक्सेलेटर केबल को बाहर निकालने के लिए हमें दस नंबर का नट खोलना होगा। एक्सेलेटर केबल में दस नंबर का दो नट लगा हुआ है। दस नंबर रेंच लेकर आप इस नट को खोल सकते हैं। एक्सेलेटर केबल में लगा हुआ नट को आपने खोल दिया है। कार्बोरेटर में एक्सेलेटर वायर लगा हुआ है, वायर को इस तरह से निकाल सकते हैं। देखिए वायर निकल चुका है। पेट्रोल टैंक के अंदर एक फ्यूल फिल्टर है। फ्यूल फिल्टर आपके मशीन का ब्लॉक रहेगा, डैमेज रहेगा या टूटा हुआ रहेगा तब भी मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम आएगा, इसलिए आप फ्यूल फिल्टर को निकाल कर चेक कर लीजिए। फ्यूल फिल्टर डैमेज है, टूटा हुआ है तो आप उसे चेंज कीजिए। फ्यूल पाइप को भी आप अच्छी तरह से चेक कर लीजिए। पेट्रोल पाइप कटा हुआ है, फटा हुआ है, डैमेज है तो आप उसे चेंज कीजिए। पेट्रोल पाइप डैमेज रहेगा तो आपके मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम आएगा। स्पार्क प्लग का कैप हमने बाहर निकाल दिया है। अब मैं स्पार्क प्लग को खोलकर बाहर निकालूंगा। ये देखिए हमारे पास है प्लग रेंच। प्लग रेंच लेकर आप इस तरह से स्पार्क प्लग को खोल सकते हैं। स्पार्क प्लग को प्लग रेंच की मदद से हमने लूज कर दिया है। ये देखिए स्पार्क प्लग खुल चुका है। स्पार्क प्लग को खोलना बहुत ही आसान है। स्पार्क प्लग को खोलने के बाद स्पार्क प्लग में कार्बन चेक करना है। ये देखिए स्पार्क प्लग में बहुत ही ज़्यादा कार्बन लगा हुआ है। स्पार्क प्लग को खोलकर आप जब भी फिट कीजिए, स्पार्क प्लग में कार्बन लगा हुआ है तो कार्बन को आप अच्छी तरह से क्लीन कर लीजिए। स्पार्क प्लग में कार्बन लगा हुआ नहीं होना चाहिए। कार्बन लगा हुआ है तो कार्बन को क्लीन कीजिए। इसके बाद आप स्पार्क प्लग को फिट कीजिए। ये जो आपने स्पार्क प्लग देखा, इस स्पार्क प्लग में बहुत ही ज़्यादा कार्बन लगा हुआ है तो मैं कार्बन को क्लीन करके लगाऊंगा। स्पार्क प्लग में करंट चेक करने के लिए प्लग कैप में आप इस तरह से स्पार्क प्लग को लगा दीजिए। इसके बाद आपको स्विच ऑन करके रिकॉल स्टार्टर को खींचकर करंट चेक करना है। स्पार्क प्लग में करंट आना चाहिए।
भयानक शॉपिंग हो।
स्पार्क प्लग में करंट आ रहा है या नहीं आ रहा है मैं आपको जूम करके दिखाऊंगा। स्पार्क प्लग प्लग कैप में टाइट होना चाहिए। आप एक बार दोबारा से चेक कर लीजिए। स्पार्क प्लग में जो कैप लगा हुआ है प्लग टाइट होना चाहिए। जैसा कि आपने देखा स्पार्क प्लग में करंट आ रहा है। आपके Brush Cutter Machine का स्पार्क प्लग में करंट नहीं आ रहा है। प्लग कैप से स्पार्क प्लग को बाहर निकालिए। अब आपको प्लग कैप निकालना है। प्लग कैप को आप इस तरह से खींचकर बाहर निकाल दीजिए। ये देखिए प्लग कैप निकल चुका है। इग्निशन कॉइल से डायरेक्ट आप करंट चेक करना चाहते हैं, ये देखिए इग्निशन कॉइल का जो वायर है उसको आप यहाँ पर सटा कर रखिए। स्विच ऑन होना चाहिए। रिकॉल स्टार्टर खींचकर इस तरह से आप करंट चेक कर सकते हैं। आउटर पाइप को बाहर निकालने के लिए क्लच असेंबली का दोनों बोल्ट को ढीला कर दीजिए। ये देखिए फोर एम एम का एलेंकी बोल्ट है। फोर एम एम का एलेंकी लेकर आप इस तरह से बोल्ट को ढीला कर दीजिए। उसके बाद आप पाइप को इस तरह से खींचेंगे तो पाइप बाहर आ जाएगा। रॉड को इस तरह से बाहर निकाल दीजिए। रॉड निकल चुका है। चलिए अब मैं आपको इंसुलेटर खोल कर दिखाऊंगा।
इंसुलेटर को खोलकर बाहर निकालने के लिए हमें 4 mm का एलेंके चाहिए। 4 mm का एलेंके लेकर आप दोनों बोल्ट को इस तरह से खोल दीजिए। मैंने आपको पहले ही बताया था इस मशीन का जो इंसुलेटर है वो डैमेज है, टूटा हुआ है। आप अपने मशीनों का इंसुलेटर को अच्छे से चेक कर लीजिए, इंसुलेटर डैमेज नहीं होना चाहिए। इंसुलेटर टूटा हुआ, कटा हुआ, फटा हुआ डैमेज रहेगा तो मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम आएगा। देखिए मैं आपको इंसुलेटर दिखाता हूँ। देखिए इस मशीन का जो इंसुलेटर है ये पूरी तरह से टूट गया है, डैमेज हो गया है। देखिए ये जो इंसुलेटर है ये डैमेज हो गया है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं इंसुलेटर टूट गया है। ये देखिए इंसुलेटर कुछ इस तरह से लगा हुआ होता है। ये देखिए इंसुलेटर इस तरह से होता है, इंसुलेटर टूटा हुआ है। तो मैं इस मशीन में एक नया इंसुलेटर लगाऊंगा। क्या आपने Kisan Machine YouTube चैनल पर पहली बार विजिट किया है? Kisan Machine चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑन कर ले ताकि मैं जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। सिलेंडर कवर को मैं खोलकर बाहर निकाल रहा हूं। 4 mm का एलेंके बोल्ट लगा हुआ है। ये देखिए सिलेंडर कवर खुल चुका है। सिलेंडर कवर का जो गास्केट है ये देख सकते हैं, ये गास्केट पूरी तरह से डैमेज हो गया है। सिलेंडर कवर गास्केट को मैं चेंज करूंगा। गास्केट फटा हुआ, कटा हुआ, डैमेज रहेगा तो ऑयल लीकेज करेगा। सिलेंडर कवर से ऑयल लीकेज कर रहा है तो आप गास्केट को चेंज कर दीजिए। चेंज करने के बाद ऑयल लीकेज नहीं करेगा। मैं साइलेंसर को खोलकर बाहर निकाल रहा हूँ। ये देखिए साइलेंसर खुल चुका है। साइलेंसर गास्केट को भी आप अच्छी तरह से चेक कर लीजिए। ये देखिए ये है साइलेंसर गास्केट। साइलेंसर गास्केट टूटा हुआ रहेगा, फटा हुआ रहेगा, डैमेज रहेगा तो जब भी आप मशीन को स्टार्ट करके चलाएंगे साउंड बहुत ही ज़्यादा करेगा। तो ऐसे में आप साइलेंसर गास्केट को चेंज कर सकते हैं। साइलेंसर में 4 mm का एलेंके बोल्ट लगा हुआ रहता है। 4 mm का एलेंके लेकर आप साइलेंसर को खोल सकते हैं।
रिकॉइल स्टार्टर में जो बोल्ट लगा हुआ है उसे मैं खोल रहा हूँ। रिकॉइल स्टार्टर को खोलकर बाहर निकालना बहुत ही आसान है। तीन एलेंकी बोल्ट हमने खोल दिया है। एक और एलेंकी बोल्ट को मैं खोलूंगा तो स्टार्टर बाहर आ जाएगा। देखिए स्टार्टर बाहर आ गया है। क्या आप इस मशीन का रिकॉइल स्टार्टर खरीदना चाहते हैं? आपके मशीन का स्टार्टर डैमेज हो गया है, आप खरीदना चाहते हैं, स्टार्टर आपको मिल जाएगा हमारे पास। डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा व्हाट्सअप नंबर मिल जाएगा, आप चाहें तो मुझे मैसेज कर सकते हैं या कॉल भी कर सकते हैं। सिलेंडर में एलेंकी डालकर हमने पिस्टन को नीचे कर दिया है। सिलेंडर में मैं एक रस्सी डालने वाला हूं। सिलेंडर में रस्सी डालकर मैं पिस्टन को लॉक करूंगा। सिलेंडर में आप रिकॉइल स्टार्टर का रोप डाल सकते हैं।
स्टार्ट रील को मैं खोलकर बाहर निकालने वाला हूं। स्टार्ट रील को खोलने के लिए आपको 14 नंबर का गोटी चाहिए। 14 नंबर का ये गोटी है और हैंडल है। 14 नंबर का गोटी और हैंडल लेकर स्टार्ट रील को आप बहुत ही आसानी से खोल सकते हैं। 14 नंबर का गोटी और हैंडल लेकर हमने स्टार्ट रील को खोल दिया है। ये देखिए स्टार्ट रील खुल चुका है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। स्टार्ट रील को खोलकर आप अच्छी तरह से चेक कर लीजिए, स्टार्ट रील डैमेज नहीं होना चाहिए। स्टार्ट रील अगर डैमेज रहेगा तो रिकॉइल स्टार्टर स्लिप करेगा, स्टार्टर काम नहीं करेगा, इसलिए आप स्टार्ट रील को अच्छी तरह से चेक कर लीजिए। क्लच असेंबली को खोलकर बाहर निकालने के लिए आपको 5 mm का एलेंके बोल्ट चाहिए। 5 mm एलेंके लेकर मैं इस बोल्ट को खोल रहा हूँ।
फाइव एम एम का फोर एलेंकी बोल्ट लगा हुआ है क्लच असेंबली में। फाइव एम एम का एलेंकी लेकर आप चारों बोल्ट को बहुत ही आसानी से खोल सकते हैं। दोस्तों, क्लच असेंबली को खोलकर बाहर निकालने के बाद क्लच और क्लच ड्रम चेक करना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आपकी मशीन का क्लच डैमेज रहेगा तो मशीन स्टार्ट करते ही ब्लेड घूमने लगेगा। क्लच ड्रम आप इस मशीन का इस तरह से चेक कर सकते हैं। ये देखिए, क्लच ड्रम प्लेन होना चाहिए, कहीं पर फंस रहा है तो आप इसे चेंज कीजिए। क्लच ड्रम बिल्कुल सही है। स्क्रू ड्राइवर लेकर आप इस तरह से क्लच ड्रम को चेक कर सकते हैं। ये देखिए, क्लच ड्रम में फंस नहीं रहा है स्क्रू ड्राइवर। क्लच ड्रम घिस गया है, डैमेज हो गया है, क्लच ड्रम में लाइनिंग आ गया है, तो ऐसे में आप क्लच ड्रम को चेंज कर सकते हैं। देखिए, क्लच इस मशीन का डैमेज हो गया है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। देखिए, क्लच इस मशीन का डैमेज हो गया है। मैं इस मशीन का क्लच चेंज करूंगा, एक नया क्लच लगाऊंगा। क्लच दोनों साइड से घिस गया है, डैमेज हो गया है। क्लच में लगा हुआ स्प्रिंग लूज हो गया है, टूट गया है। तो ऐसे में आप मशीन को स्टार्ट करके चलाएंगे तो आपकी मशीन का ब्लेड ऑटोमेटिक घूमने लगेगा। क्लच को खोलकर बाहर निकालने के लिए हमें क्लच का बोल्ट खोलना होगा। क्लच खोलने से पहले देख लीजिए, रस्सी लगा हुआ होना चाहिए सिलेंडर में। सिलेंडर में स्टार्टर रोप लगा हुआ है, पिस्टन लॉक है, तो आप सत्रह नंबर का रिंग रेंच लेकर इस बोल्ट को आराम से खोल सकते हैं। क्लच में जो बोल्ट टाइट है वो सत्रह नंबर का है। सत्रह नंबर का रिंग रेंच लेकर मैं इस बोल्ट को खोल रहा हूं। सत्रह नंबर का रेंच, रिंग रेंच, गोटी हैंडल, यह सभी से आप बोल्ट को खोल सकते हैं। देखिए, बोल्ट खुल चुका है क्लच वाला। सत्रह नंबर का एक क्लच बोल्ट हमने खोल दिया है। ये देखिए, वाशर लगा हुआ होता है क्लच बोल्ट में। क्लच बोल्ट में पतला वाला वाशर लगा हुआ होता है। सत्रह नंबर का क्लच बोल्ट हमने एक खोल दिया है। एक और बोल्ट आपको इस तरह से खोलना है। देखिए, बहुत ही आसान है बोल्ट को खोलना। सत्रह नंबर का रिंग रेंच या डाल रेंच लेकर आप बोल्ट को खोल सकते हैं। देखिए, क्लच बोल्ट में इस तरह से वाशर लगा हुआ होता है।
क्लच का बोल्ट खोलकर आप जब भी बाहर निकालेंगे, इसके बाद आपको क्लच को इस तरह से निकालना है। ये देखिए, क्लच जब आप निकालेंगे तो आपको दो वाशर और मिलेगा। क्लच को खोलकर बाहर निकालिएगा तो दो वाशर आपको मिलेगा। ये देखिए, प्लेन वाशर है। ये फ्लाईव्हील में पहले इस तरह से लगा हुआ रहेगा, दोनों में एक एक वाशर लगा हुआ रहेगा। ये प्लेन वाशर है। फैन कवर का एलेंकी बोल्ट खोलकर फैन कवर को बाहर निकालना बहुत ही आसान है। फैन कवर में आपको फोर एम एम का फोर एलेंकी बोल्ट मिलेगा। ये चार बोल्ट को खोलकर बाहर निकालिएगा तो फैन कवर बाहर आ जाएगा। Kisan machine YouTube channel best Kisan machine में से एक है। कभी-कभी हमारी वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, क्योंकि मैं मशीन और वीडियो के कंटेंट पे कभी भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता, इसलिए वीडियो को पूरा एंड तक देखना बहुत ही ज़रूरी है। फैन कवर का बोल्ट हमने खोल दिया है। ये देखिए, फैन कवर बाहर आ गया है। फैन कवर में देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा ऑयल और डस्ट लगा हुआ है। इंजन का सभी गास्केट और ऑयल सील डैमेज हो गया है। गास्केट और ऑयल सील को चेंज करूंगा। ये देखिए, ये है तेरह नंबर का गोटी और हैंडल। तेरह नंबर का गोटी और हैंडल लेकर मैं फ्लाईव्हील में जो नट लगा हुआ है उसे खोल रहा हूँ।
तेरह नंबर का नट लगा हुआ है फ्लाईव्हील में। तेरह नंबर का गोटी और हैंडल लेकर आप इस नट को आराम से खोल सकते हैं। तेरह नंबर का नट को खोलकर बाहर निकालने के बाद मैं फ्लाईव्हील को बाहर निकालूंगा। सिलेंडर में रोप डला हुआ होना चाहिए, सिलेंडर में रस्सी डला हुआ होना चाहिए और पिस्टन लॉक होना चाहिए, तभी आप नट को खोल पाइएगा। फ्लाईव्हील में लगा हुआ नट को खोलकर बाहर निकालिएगा तो फ्लाईव्हील बाहर इस तरह से नहीं आएगा। ये देखिए, फ्लाईव्हील को आप इस तरह से खींचकर बाहर निकालेंगे तो फ्लाईव्हील बाहर नहीं आएगा। इसके लिए आपको फिर से नट लगाना होगा। पेट्रोल, किरासन तेल या जंग छुड़ाने वाला केमिकल का इस्तेमाल कर सकते हैं फ्लाईव्हील को खोलकर बाहर निकालने के लिए। मैं जंग छुड़ाने वाला केमिकल का इस्तेमाल कर रहा हूं फ्लाईव्हील को खोलकर बाहर निकालने के लिए। देखिए, केमिकल, किरासन तेल या पेट्रोल डालने के बाद फ्लाईव्हील को आराम से खोलकर बाहर निकाल सकते हैं। अब आपको फिर से नट लगाना है। तेरह नंबर का नट आपको फिर से इस तरह से फंसाना है। ऊपर का लेवल में नट होना चाहिए, नट अंदर टाइट नहीं करना है। एक हैमर हथौड़ा लेकर आप इस तरह से ठोक कर बाहर निकाल सकते हैं फ्लाईव्हील को। देखिए, फ्लाईव्हील ढीला हो चुका है, फ्लाईव्हील लूज हो चुका है। अब आपको तेरह नंबर का नट खोलकर बाहर निकालना है। तेरह नंबर का नट खोलकर बाहर निकालेंगे तो फ्लाईव्हील बाहर आ जाएगा। ये देखिए, आपको किस तरह से फ्लाईव्हील को निकालना है। बहुत आसान है फ्लाईव्हील को निकालना। ये देखिए, फ्लाईव्हील निकल चुका है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। फ्लाईव्हील को निकालकर अच्छी तरह से चेक कर लीजिए। फ्लाईव्हील टूटा हुआ, फटा हुआ, डैमेज नहीं होना चाहिए। फ्लाईव्हील टूटा हुआ रहेगा, फटा हुआ रहेगा, डैमेज रहेगा तो आपकी मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम आएगा। फ्लाईव्हील डैमेज होने से करंट बहुत ही कम आएगा और अगर करंट कम आएगा तो मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम आएगा। अगर आपका मशीन स्टार्ट हो भी जाता है, जैसे ही आप एक्सेलेटर को प्रेस करेंगे आपका मशीन ऑफ हो जाएगा। इग्निशन कॉइल को खोलकर बाहर निकालने के लिए थ्री एम एम का टू एलेंकी बोल्ट खोलना पड़ता है। ये देखिए, मैं थ्री एम एम का एलेंकी लेकर दोनों बोल्ट को खोल दिया हूँ। इग्निशन कॉइल को खोलकर आप अच्छी तरह से चेक कर लीजिए। इग्निशन कॉइल बिल्कुल सही होना चाहिए। इग्निशन कॉइल टूटा हुआ, फटा हुआ, कटा हुआ, डैमेज आपको दिख रहा है तो आप उसे चेंज कीजिए। आपके मशीन का इग्निशन कॉइल डैमेज रहेगा तो करंट बहुत ही कम आएगा। करंट कम आएगा तो मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम आएगा, मशीन स्टार्ट हो जाएगा, लेकिन जैसे ही आप एक्सेलेटर को प्रेस करेंगे आपका मशीन अचानक से ऑफ हो जाएगा। इसलिए आप इग्निशन कॉइल को अच्छी तरह से चेक कर लीजिए। अगर इग्निशन कॉइल डैमेज है तो आप उसे चेंज कीजिए, एक नया इग्निशन कॉइल लगाइए। कार्बोरेटर में लगा हुआ फ्यूल पाइप को मैं खोल रहा हूँ। ये देखिए, पेट्रोल पाइप को मैं खोल रहा हूँ। पेट्रोल पाइप को आप अच्छी तरह से चेक कर लीजिए। पेट्रोल पाइप और फ्यूल फिल्टर, यह दोनों को आप अच्छी तरह से चेक कर लीजिए। देखिए, कार्बोरेटर आप इस मशीन का देख सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा डस्ट लगा हुआ है कार्बोरेटर में। इस कार्बोरेटर को मैं पेट्रोल से वॉश करूँगा। इग्निशन कॉइल को खोलकर जब भी आप बाहर निकालेंगे आपको दो वॉशर मिलेगा। फाइबर का आपको दो वॉशर मिलेगा।
चलिए मैं आपको दिखाता हूँ यह कहाँ पर लगा हुआ होता है। तो ये देखिए, ये दोनों वाशर यहाँ पर लगा हुआ होता है। वाशर यहाँ पर पहले लगेगा। थ्री एम एम का थ्री एलेंकी बोल्ट खोलकर स्टैंड फ्यूल टैंक को खोलकर मैं बाहर निकालूंगा। स्टैंड फ्यूल टैंक को खोलकर बाहर निकालने के लिए आपको फोर एम एम का एलेंकी चाहिए। फोर एम एम का एलेंकी लेकर आप इस बोल्ट को खोलिए। थ्री एलेंकी बोल्ट लगा हुआ है। फोर एम एम का एलेंकी लेकर इस बोल्ट को आप आराम से खोल दीजिए। जब आप तीनों बोल्ट को खोलकर बाहर निकालेंगे, स्टैंड फ्यूल टैंक बाहर आ जाएगा। क्या आपने Kisan Machine यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है? तो अभी सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑन कर ले ताकि मैं जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। यह वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। देखिए, साइड कवर को खोलकर मैं बाहर निकालने वाला हूं। साइड कवर को खोलने के लिए आपको तीन एलेंकी बोल्ट खोलना होगा। फोर एम एम का एलेंकी बोल्ट है ये। फोर एम एम का थ्री एलेंकी बोल्ट को खोलकर बाहर निकालेंगे तो साइड कवर बाहर आ जाएगा। ये देखिए, साइड कवर को खोलकर हमने बाहर निकाल दिया है। साइड कवर में एक गास्केट लगा हुआ होता है। चलिए मैं आपको निकाल कर दिखाता हूँ। एक प्लास लेकर मैं पिन कैम्बेल को बाहर निकालूंगा। प्लास लेकर मैं पिन कैम्बेल को बाहर निकाल रहा हूँ। ये देखिए, पिन निकल चुका है। पिन कैम्बेल को बाहर निकालने के बाद अब आपको बिलो रॉकर को बाहर निकालना है। ये देखिए, ये है below rocker. Two piece below rocker लगा हुआ होता है मशीन में। एक और पिन कैमव्हील लगा हुआ है। ये देखिए, पिन को मैंने बाहर निकाल दिया है। चलिए अब मैं आपको निकाल कर दिखाता हूँ कैम व्हील। तो ये देखिए, ये है कैम व्हील। कैम व्हील को बाहर निकाल कर आप अच्छी तरह से चेक कर लीजिए। कैम व्हील कटा हुआ, फटा हुआ, टूटा हुआ, डैमेज नहीं होना चाहिए। देखिए, जिप और साइड कवर गास्केट दोनों को हमने बाहर निकाल दिया है। साइड कवर गास्केट इस मशीन का पूरी तरह से डैमेज हो गया है। देखिए, ये है साइड कवर गास्केट, ये डैमेज हो गया है तो मैं इसे चेंज करूंगा। एक न्यू साइड कवर गास्केट मैं लगाऊंगा इस मशीन में। एक जिप को हमने बाहर निकाल दिया है, एक और जिप लगा हुआ है। प्लास लेकर आप जिप को बाहर निकाल सकते हैं। ये देखिए, जिप बाहर आ गया है। यह किसान क्राफ्ट का 4 Stroke Brush Cutter है। आप इस मशीन का किसी भी तरह का कोई भी स्पेयर पार्ट्स खरीदना चाहते हैं, जैसे कि fuel filter, spark plug, carburettor, ring, piston, cylinder valve, clutch, recoil starter, cam wheel, other जो भी स्पेयर पार्ट्स आप खरीदना चाहते हैं हमारे पास से, तो हमारे पास सभी स्पेयर पार्ट्स अवेलेबल है। सिलेंडर के टॉप में देखिए एक एलेंकी बोल्ट लगा हुआ रहता है, यह बोल्ट को खोलना पड़ता है। ये देखिए, ये जो एलेंकी बोल्ट है ये यहाँ पर लगा हुआ होता है, तो इसे हमें खोलना है एलेंकी लेकर। ये एलेंकी बोल्ट को खोलेंगे तो पिन बाहर आ जाएगा। ये देखिए, पिन को आप इस तरह से बाहर निकाल सकते हैं। प्लास लेकर पिन को बाहर आराम से निकाल सकते हैं। ये देखिए, पिन को इस तरह से आप बाहर निकाल दीजिए प्लास लेकर।
स्पेयर पार्ट्स आप ऑर्डर करना चाहते हैं, मैं आपको कुरियर द्वारा भेजूंगा आपके घर पे स्पेयर पार्ट्स। होम डिलीवरी हो जाएगा स्पेयर पार्ट्स। इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा व्हाट्सअप नंबर मिल जाएगा, आप चाहें तो मुझे मैसेज कर सकते हैं या कॉल भी कर सकते हैं।
यहाँ पर देखिए रिटर्निंग ऑयल पाइप लगा हुआ है। रिटर्निंग ऑयल पाइप को मैं निकाल रहा हूँ। हाथ से खींचने के बाद रिटर्निंग पाइप नहीं निकल रहा है तो मैं स्क्रू ड्राइवर से इसे निकाल रहा हूँ। रिटर्निंग ऑयल पाइप को खोलकर चेक कर लीजिए, कटा हुआ फटा हुआ डैमेज नहीं होना चाहिए। ऑयल डीप स्टिक को मैं प्लास लेकर खोल रहा हूँ। ये देखिए ऑयल डीप स्टिक को आप इस तरह से खोल सकते हैं। ऑयल डीप स्टिक को खोलने के बाद इंजन में ऑयल चेक करना है। इंजन में 100 ml ऑयल होना चाहिए। 100 ml इंजन ऑयल इस मशीन में लगता है। सर्वो का 20W40 ऑयल डाल सकते हैं। ऑयल इस मशीन में बहुत ही कम है। इंजन का ऑयल जल चुका है। देखिए ऑयल का लेवल यहाँ तक रहता है। चलिए हम इंजन ऑयल को निकाल कर देखते हैं इस इंजन ऑयल में कितना ऑयल है।
इंजन में 100 ml ऑयल होना बहुत ही ज़रूरी है। इंजन में 100 ml ऑयल होना चाहिए। दोस्तों, अगर आपने new four stroke brush cutter ख़रीदा है, आपने एक नया Brush Cutter ख़रीदा है 4 स्ट्रोक, इंजन ऑयल 100 ml डालना है। 20W40 सर्वो का इंजन ऑयल डाल सकते हैं। फर्स्ट टाइम जब आप इंजन ऑयल डालेंगे वो इंजन ऑयल को 10 घंटे में चेंज करना है। उसके बाद आप हर 20 घंटे पे चेंज कर सकते हैं। पहले आपको पुराना वाला ऑयल को बाहर निकालना है, उसके बाद नया वाला ऑयल डालना है। 4 mm का एलेंकी लेकर मैं क्रैंक कैस कवर को खोल रहा हूँ। क्रैंक कैस कवर में 4 एलेंकी बोल्ट लगा हुआ है। 4 mm का यह एलेंकी बोल्ट है। 4 mm का एलेंकी लेकर आप बहुत ही आसानी से खोल सकते हैं। एक बोल्ट नहीं खुल रहा है तो मैं इसे हैमर से मारकर ढीला करूँगा। बोल्ट को हथौड़े से मारकर मैं लूज़ कर रहा हूँ। एलेंकी बोल्ट नहीं खुल रहा है तो आप हैमर मारकर बोल्ट को ढीला कर सकते हैं। दोस्तों, आप किस शहर से हमारा वीडियो देख रहे हैं, नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में अभी लिखिए। अगला Repairing Video मैं किस मशीन पे बनाऊं, जिस वीडियो पे ज़्यादा लाइक और कमेंट करेंगे उसी मशीन का मैं Repairing Video बनाऊंगा। और क्या मैं आपसे थोड़ा पार्टनरशिप कर सकता हूं? हर बार आपको रिक्वेस्ट करता हूं वीडियो को लाइक ज़रूर किया कीजिए, क्योंकि वीडियो बनाने में बड़ा समय लगता है आपके लिए। शेयर कीजिए यह वीडियो उन सभी लोगों को जिनके पास ये मशीन है, जिनके आसपास टेक्नीशियन नहीं है। देखिए ज़रा आसपास ना। Kisan machine YouTube channel subscribe करवाइए उन सभी से जिनको इस वीडियो से फ़ायदा हो सकता है। क्रैंक कैस कवर को बाहर निकालने के लिए हमें 8 एलेंकी बोल्ट खोलना पड़ेगा। 4 mm का 8 एलेंकी बोल्ट लगा हुआ है। 4 mm एलेंकी लेकर आप आठों बोल्ट को खोल सकते हैं। क्रैंक कैस में लगा हुआ 8 बोल्ट को मैं खोल कर दिखाऊंगा।
चलिए अब मैं चेक करने वाला हूँ पिस्टन। देखिए पिस्टन को आप इस तरह से चेक कर सकते हैं। ये देखिए पिस्टन में कहीं पर भी स्क्रैच डैमेज नहीं दिख रहा है। दूसरे साइड से भी हम चेक कर लेंगे। ये देखिए पिस्टन आप देख पा रहे हैं बिल्कुल प्लेन है। पिस्टन इस मशीन का बिल्कुल सही है जैसा कि आप देख पा रहे हैं। पिस्टन में जो रिंग लगा हुआ है उस रिंग को मैं चेंज करूंगा, सभी रिंग को मैं चेंज करूंगा। अगर आपके मशीन का पिस्टन डैमेज नहीं हुआ है, पिस्टन सही है तो आप रिंग को चेंज कर दीजिए। पिस्टन में फाइव रिंग लगा हुआ है। क्रैंकशाफ्ट में दोनों तरफ से दो ऑयल सील रहता है। ये देखिए ये जो ऑयल सील है ये डैमेज हो गया है। देखिए स्मॉल ऑयल सील डैमेज हो गया है, मैं इस ऑयल सील को चेंज करूंगा। यहाँ पर बिग ऑयल सील है जैसा कि आप देख सकते हैं। ये जो मैं बिग ऑयल सील को निकाल रहा हूँ यह ऑयल सील डैमेज है। मैं दोनों ऑयल सील को चेंज करूँगा। क्रैंकशाफ्ट में दो न्यू ऑयल सील लगाऊंगा। क्रैंकशाफ्ट का ऑयल सील कटा हुआ फटा हुआ डैमेज रहेगा तो आपके मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम आएगा। सिलेंडर के अंदर जो मैंने रस्सी डाला था उस रस्सी को इस तरह से निकाल लेना है। ये देखिए स्टार्टर रोप को हमने बाहर निकाल दिया है। चलिए अब मैं चेक करने वाला हूँ बल्ब। पेट्रोल डालकर हम दोनों बल्ब को चेक करेंगे।
देखिए अभी आपको दोनों बल्ब ड्राई दिखेगा। देखिए दोनों बल्ब आपको अभी सूखा हुआ दिख रहा है। चलिए मैं पेट्रोल डालकर चेक करता हूँ कौन सा बल्ब लीकेज है। जैसा कि आप देख सकते हैं साइलेंसर साइड से मैं पेट्रोल डाल रहा हूँ। इस तरह से पेट्रोल डालकर हम बल्ब का लीकेज चेक करेंगे। ये देखिए जैसा कि आप देख पा रहे हैं बल्ब में पेट्रोल आ रहा है, बल्ब लीकेज है, बल्ब डैमेज है। साइलेंसर साइड से हमने पेट्रोल डाला था, जैसा कि आप देख सकते हैं बल्ब लीकेज है तो बल्ब को हम चेंज करेंगे। चलिए अब मैं आपको दिखाऊंगा कार्बोरेटर साइड से पेट्रोल डालकर, कार्बोरेटर साइड से इस तरह से पेट्रोल डालकर आप बल्ब को चेक कर सकते हैं। चलिए मैं आपको दिखाता हूं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कार्बोरेटर साइड से हमने पेट्रोल डाल दिया है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, यह देखिए बहुत ही ज़्यादा लीकेज है, सिलेंडर में पेट्रोल भर जा रहा है जैसा कि आप देख पा रहे हैं। चलिए मैं आपको दोनों बल्ब निकाल कर दिखाता हूँ बल्ब को किस तरह से निकालना है। दोनों बल्ब को बाहर निकालने के बाद हम सिलेंडर को भी अच्छी तरह से चेक करेंगे, सिलेंडर डैमेज हो सकता है। दोस्तों क्या आपने Kisan Machines चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है? Kisan Machines यूट्यूब चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑन कर ले ताकि मैं जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। एक बल्ब स्प्रिंग हमने निकाल दिया है। बल्ब को प्रेस करके इस तरह से स्प्रिंग को बाहर निकाल सकते हैं। दो बल्ब स्प्रिंग को हमने बाहर निकाल दिया है। दोस्तों वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आपका कोई सवाल है, आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका आंसर दूंगा। देखिए बल्ब बाहर आ गया है तो मैं आपको दिखा देता हूं दोनों बल्ब। देखिए बल्ब जो है इस मशीन का पूरी तरह से डैमेज हो गया है जैसा कि आप देख पा रहे हैं। देखिए बल्ब इस मशीन का पूरी तरह से डैमेज हो गया है तो मैं इस बल्ब को चेंज करूंगा, नया बल्ब लगाऊंगा मशीन में। ये देखिए साइड से कट गया है बल्ब, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, आपको क्लियर दिख रहा है। दोनों बल्ब को चेक करने के बाद सिलेंडर चेक करना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप इस मशीन का स्पेयर पार्ट्स लेना चाहते हैं तो मिल जाएगा आपको। स्पेयर पार्ट्स ऑर्डर करने के लिए आप मुझे कॉल कीजिए या मैसेज कीजिए व्हाट्सएप पर। इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा व्हाट्सअप नंबर मिल जाएगा, आप चाहें तो मुझे मैसेज कर सकते हैं या कॉल भी कर सकते हैं। देखिए सिलेंडर इस मशीन का आप देख सकते हैं, मैं आपको सिलेंडर दिखा रहा हूं। देखिए इस मशीन का जो सिलेंडर है यह डैमेज हो गया है। यहाँ पर आप ध्यान से देखिए दोस्तों, जहाँ पर बल्ब लगता है देख सकते हैं वहाँ पर पूरी तरह से डैमेज हो गया है। सिलेंडर में जो बल्ब सीट होता है वो देख सकते हैं कट गया है, डैमेज हो गया है। सिलेंडर इस मशीन का पूरी तरह से डैमेज हो गया है, इसलिए मैं इस मशीन में एक नया सिलेंडर लगाऊंगा। सिलेंडर में दो बल्ब रबड़ लगा हुआ है, बल्ब रबड़ को मैं बाहर निकाल रहा हूँ। एक बल्ब रबड़ को हमने बाहर निकाल दिया है, एक और बल्ब रबड़ को मैं बाहर निकाल रहा हूं। दोस्तों ये जो आप वीडियो देख रहे हैं ये पार्ट वन वीडियो है। अगर आपको part two part three video देखना है तो इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक डाल दिया है। लिंक पे क्लिक करके आप part two part three video देख सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये है बल्ब रबड़, यहाँ पर आपको कटा हुआ दिखेगा। वीडियो को एंड तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आपका कोई सवाल है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका आंसर दूंगा। व्हाट्सएप पर भी मैसेज कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा व्हाट्सएप नंबर मिल जाएगा।